नमस्कार, welcome you all once again आपके लिए। जैसा कि आपको पता है B.sc part 3 के लिए हमने यूनिट 5 शुरू की हुई है, उसका हम लेक्चर नंबर 7 हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम 8 लेकर आए हैं और हमने amino acids पूरे पढ़ लिए हैं। आज जो हम शुरू करने वाले हैं वो है peptides. ठीक है, अब peptides क्या होते हैं शुरू करते हैं भाई। आज जो हमको पढ़ने हैं वो क्या है, वो है हमारे peptides हैं। क्या होते हैं ये peptides हम जानते हैं। अब तक हमने अमीनो अम्ल पढ़े थे, ये, ये पढ़े थे हमने अमीनो अम्ल। ठीक है, अमीनो अम्ल से ही तो पेप्टाइड बनते हैं। क्यों बनते हैं? क्योंकि अमीनो अम्ल में ना दो तरह के ग्रुप होते हैं। एक एसिडिक होता है, ये किसके लिए न-, उत्तरदायी है? एसिडिक नेचर के लिए। ये किसके लिए उत्तरदायी है? बेसिक नेचर के लिए। हालांकि ज्विटरआयनिक फॉर्म में उल्टा हो जाता है, ठीक है, लेकिन नॉर्मली तो ये एसिड फॉर्म में रहते हैं। ये एसिडिक, एक बेसिक, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि अमीनो अम्ल में एक एसिडिक ग्रुप होता है और एक बेसिक ग्रुप होता है। तो जब दो amino acids को, जब हम दो amino acids को आपस में रिएक्ट कराते हैं ना, जब दो amino acids को मिलाते हैं तो क्या होता है, इनके अपोजिट ग्रुप्स होते हैं और अपोजिट ग्रुप्स होंगे, एक एसिड ग्रुप है और एक बेस ग्रुप है, ठीक है, और एसिड बेस तो रिएक्ट करेंगे और रिएक्ट करेंगे, जब एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं तो क्या बनता है भाई, लवण बनता है, है ना। और जो लवण बनेगा उसी को हम क्या कहते हैं, पेप्टाइड कहते हैं। जो एसिड बेस की रिएक्शन से जो लवण बनेगा वही क्या कहलाएगा हमारा, पेप्टाइड कहलाएगा। अब ये डिपेंड करता है कि दो अमीनो एसिड के बीच में रिएक्शन हुई है तो डाई पेप्टाइड बनेगा, तीन के बीच में हुई है ट्राई पेप्टाइड बनेगा, चार के बीच में हुई है टेट्रा पेप्टाइड बनेगा, और अगर बहुत सारे amino acids के बीच में हुई है तो पॉलीपेप्टाइड बनेंगे। क्या बनेंगे? पॉलीपेप्टाइड। इसीलिए तो मैंने कहा था पेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड और protiens, हम तीनों को क्या करेंगे, मिलकर चलेंगे, मिलाकर चलेंगे। और अगर पेप्टाइड की में अमीनो अम्लों की संख्या 100 से ज़्यादा हो जाए, ठीक है, कितने से ज़्यादा, 100 से ज़्यादा हो जाए, तो वही प्रोटीन कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रोटीन कहलाता है। तो जो peptides और protiens होते हैं इनके बीच में बहुत थिन लाइन है, एक्चुअली एक प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है, अभी तक नहीं बता पाए हैं कि हम किस, कब उसको कहेंगे पॉलीपेप्टाइड और कब कहेंगे पेप्टाइड। एक, एक अनुमान सा बता दिया है कि लगभग 10,000 से ज़्यादा अगर अणुभार होगा तो हम उसको protiens की कैटेगरी में रखेंगे, अगर उससे कम होगा तो पॉलीपेप्टाइड की कैटेगरी में रखेंगे। और लेकिन अभी भी कोई एक प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है कि कब पेप्टाइड होता है और कब protiens होता है, लेकिन पॉलीपेप्टाइड, सॉरी, कब पॉलीपेप्टाइड्स होते हैं और कब protiens होते हैं। पेप्टाइड तो हम जानते हैं, दो जुड़े होंगे तो डाईपेप्टाइड, तीन जुड़ेंगे तो ट्राईपेप्टाइड, बहुत सारे जुड़े होंगे तो पॉलीपेप्टाइड, ठीक है। और पॉलीपेप्टाइड में भी बहुत सारे पॉलीपेप्टाइड्स अगर amino acid जुड़े होंगे तो वही protiens कहलाते हैं। तो सब ये एक ही हैं, बनते किससे हैं? amino acid से। तो बेसिक यूनिट यहाँ पर कौन होती है? amino acids होती है, इसीलिए तो कहा था इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हम डेफिनेशन लिख सकते हैं, डस्टर कहाँ गया, तो डेफिनेशन हम क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि अमीनो अम्लों में एक क्या होता है, एक कार्बोक्सिलिक समूह तथा एक एमिनो समूह होता है, एमिनो समूह होता है जिनकी प्रकृति, जिनकी प्रकृति विपरीत होती है, है ना, विपरीत होती है, विपरीत होती है, एक एसिडिक है और दूसरा क्या है, बेसिक है। तो जिनकी प्रकृति क्या होती है, विपरीत होती है, क्योंकि एक क्या होता है, एक एसिडिक होता है और दूसरा क्या होता है, क्षारीय होता है। तो लिख सकते हैं विपरीत होती है क्योंकि, क्योंकि एक समूह अम्लीय तथा दूसरा क्षारीय होता है, है ना, अपोजिट नेचर है। इसीलिए जब हम दो amino acids, ठीक है, अतः यदि दो क्या करेंगे, दो अमीनो अम्ल के अणु, दो अमीनो अम्ल के अणु परस्पर संयुक्त होकर लवण बनाते हैं, है ना, और इन्हीं लवण को हम क्या कहते हैं, पेप्टाइड कहते हैं। लवण बनाते हैं। इनके मध्य, इनके मध्य बनने वाले बंध को, इनके मध्य बनने वाले बंध को पेप्टाइड लिंकेज कहते हैं। क्या कहते हैं, पेप्टाइड लिंकेज, हिंदी में बोलते हैं पेप्टाइड बंध, ठीक है, बंध को पेप्टाइड लिंकेज तथा, तथा इन्हें क्या कहेंगे, डाई पेप्टाइड कहते हैं, है ना। अगर दो amino एसिड जुड़े हैं तो डाई पेप्टाइड कहेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास ये अमीनो एसिड है, कोई होगा अमीनो एसिड जिसमें एक तो है ओ एच ग्रुप और एक होता है हमारे पास कौन सा, एमिनो ग्रुप, ठीक है। हमने लिया है दूसरा अमीनो एसिड जिसमें एक तो है एसिडिक ग्रुप और दूसरा क्या है, दूसरा है, दूसरा क्या है हमारा बेसिक ग्रुप है। तो होगा क्या, ये वाला ग्रुप एसिडिक है, ये वाला ग्रुप बेसिक है, और एसिड बेस रिएक्ट करके क्या बनाएंगे, एक तो लवण बनेगा और दूसरा क्या बनेगा, पानी, यानी कि पानी तो बाहर निकल जाएगा और पानी बाहर निकल जाएगा, कार्बन किससे जुड़ जाएगा, नाइट्रोजन से जुड़ जाएगा। तो ये बन जाएगा आर सी एच और एन एच टू ग्रुप ऐसा ही रहेगा, ठीक है। सी डबल बॉन्ड ओ यहाँ पर ये जुड़ गया है एन एच से, सी एच आर और यहाँ पर जुड़ा हुआ है सी ओ ओ एच ग्रुप, ठीक है। अब क्या हुआ, यहाँ पर ये एक बॉन्ड बना है ना, ये क्या बना हुआ है, एक नया बॉन्ड बना है कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में। तो कहाँ पर नया बॉन्ड बना है, ये, इसी को क्या बोलते हैं हम, इसी को बोलते हैं हम पेप्टाइड लिंकेज, पेप्टाइड लिंकेज बनी है। क्या है ये? पेप्टाइड लिंकेज है, कार्बोनिल ग्रुप और एनएच ग्रुप के बीच में। ये जो पूरा का पूरा यूनिट है C double bond O N H, इसी को क्या बोलते हैं हम? पेप्टाइड लिंकेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेप्टाइड लिंकेज। ये जो बंध बना है इसी को बोलते हैं पेप्टाइड बंध। और ये पूरा यूनिट क्या कहलाती है? यहाँ से यहाँ तक कितनी यूनिट? पेप्टाइड लिंकेज बोलते हैं इसे, ठीक है। और कितने amino acids के बीच में रिएक्शन हुई है? दो amino acids के बीच में, यानी दो amino acids जुड़े हैं, तो इसी को हम क्या बोलते हैं? डाईपेप्टाइड बना है। क्या बना है ये? डाईपेप्टाइड बना है, ठीक है। अब ये कैसे बनते हैं, क्या होती है इनकी मैकेनिज्म, वो हम देखने वाले हैं आगे, इतना नोट कीजिए। तो ये होते हैं peptides, नोट किया। साथ में ये भी नोट कीजिएगा, यदि तीन अमीनो अम्ल आपस में जुड़े हैं तो ट्राईपेप्टाइड, पेप्टाइड, ट्राईपेप्टाइड बनता है, तथा जब चार अमीनो अम्ल आपस में जुड़े हों तो टेट्रापेप्टाइड बनता है। ये भी नोट कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर दो जुड़े हैं इसलिए डाईपेप्टाइड बना है। अगर तीन जुड़ेंगे तो ट्राईपेप्टाइड, चार जुड़ेंगे तो टेट्रापेप्टाइड। नोट कीजिए भाई। फिर हम देखते हैं इनका बनाने की विधियाँ कैसे बनाए जाते हैं। तो हम पढ़ते हैं भाई peptides का संश्लेषण, ठीक है। ऐसी कोई विधि नहीं है, बस हमको अपने मर्जी से peptides प्रिपेयर करने हैं, अपनी मर्जी से भी नहीं, जिस तरह का आपका यूज़ है। आपको किन्हीं दो amino acids को लेना है और उनसे किसका संश्लेषण कराना है भाई, peptides का संश्लेषण कराना है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो हमें ग्लाइसिन और एलानिन का मिक्सचर लेना है, तो क्या बनेगा उससे? ग्लाइसिल एलानिन बनेगा। तो हम वही देख लेते हैं। तो हम जो संश्लेषण कराने वाले हैं वो है ग्लाइसिल एलानिन का संश्लेषण, एक डाईपेप्टाइड है ये भाई, क्योंकि इसमें दिख रहा होगा दो अमीनो एसिड के नेम आ रहे हैं, एक तो ग्लाइसिल यानी ग्लाइसिन और एक कौन सा है, एलानिन। जब ये दोनों मिल जाएंगे, पेप्टाइड बॉन्ड बना लेंगे एक दूसरे के साथ, तो ये क्या बन जाएंगे, बन जाएंगे ग्लाइसिल एलानिन। क्या बनेंगे भाई, ग्लाइसिल एलानिन बनेंगे। इनकी बनाने की विधि कैसी होगी भाई, इनकी बनाने की जो विधि होगी वो हम स्टेप्स में स्टडी करेंगे, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। तो सबसे पहला स्टेप है, सबसे पहला स्टेप है स्टेप वन, ठीक है, स्टेप्स में चलेंगे। सबसे पहले स्टेप में क्या करना है कि मान लो हमारे पास जो भी अमीनो एसिड आपके पास ग्लाइसिन है, एलानिन है, जो भी है, तो मान लो हम ग्लाइसिन ले रहे हैं, है ना, तो सबसे पहले क्या करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे सबसे पहले ग्लाइसिन के एमिनो समूह को बेंजोइल क्लोरो, दिख रहा है ना, बेंजोइल क्लोरो फॉर्मेट, फॉर्मेट के साथ रक्षित, रक्षित कर दिया जाता है। कहने का क्या मतलब है भाई इस स्टेप का, हमारे पास अमीनो एसिड है, मान लो ग्लाइसिन है, ग्लाइसिन क्या होता है भाई, सी एच टू एक तरफ होगा सी ओ ओ एच ग्रुप, एक तरफ होगा एन एच टू ग्रुप, ठीक है। हमें क्या करना है, हमें तो अभी अभी जस्ट हमने देखा था, हमने इससे पहले देखा था, क्या देखा था कि सी इसका तो ओ एच और दूसरे का अमीन भाग जाता है ना, लेकिन एक अमीनो भाग जो है वो फ्री रहता है। अब ये वाला भाग, ये वाला भाग भी तो एक्टिव है, भाग तो दोनों ही एक्टिव है, ये वाला भी एक्टिव है और ये वाला भी एक्टिव है। तो अगर हम रिएक्शन कराएंगे तो ऐसा तो नहीं होगा कि केवल यही वाला पार्ट रिएक्ट करेगा और ये वाला पार्ट रिएक्ट नहीं करेगा, ऐसा तो नहीं होगा, है ना। ये वाला पार्ट भी तो क्या करेगा, रिएक्ट करने की कोशिश करेगा। हम चाहते हैं कि ये रिएक्ट ना करे, और ये रिएक्ट कब नहीं करेगा, आपको याद हो तो मैंने बताया था, अगर हम चाहते हैं कि कोई ग्रुप रिएक्ट ना करे, हम दूसरे ग्रुप पर रिएक्शन कराना चाहते हैं, तो क्या कर दो, इस ग्रुप को प्रोटेक्ट कर दो। क्या कर दो, प्रोटेक्ट। हमने amino acids के रिएक्शन देखे थे ना, उसमें किया भी था प्रोटेक्ट, है ना। तो क्या कर दो, इसको प्रोटेक्ट कर दो ताकि ये किसी से रिएक्ट कर ही ना पाए। और इसको प्रोटेक्ट कराने के लिए हम किसके साथ इसकी रिएक्शन कराते हैं, बेंजिल, बेंजोइल क्लोरोफॉर्मेट के साथ। तो मैं यहाँ लिख दूँ, ये है हमारे पास सी ओ एच और यहाँ पर है हमारे पास एन एच टू ग्रुप। इसकी रिएक्शन करनी है किसके साथ, बेंजोइल क्लोरोफॉर्मेट। अब ये क्या होता है भाई, बेंजोइल क्लोरोफॉर्मेट ये होता है, यहाँ से लिखूँ, C H two O C double bond O C L, ये है भाई बेंजोइल क्लोरोफॉर्मेट। क्या करेगा ये? प्रोटेक्शन करेगा किसका? अमीनो ग्रुप का। तो क्या होगा, नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं भाई? लोन पेयर। ये लोन पेयर अटैक कर देंगे इस कार्बोनिल पर, ये ऊपर जाएगा नीचे आएगा और यहाँ से कौन बाहर निकल जाएगा? सी एल माइनस। कौन बाहर निकल जाएगा यहाँ से? सी एल माइनस। यहाँ से क्या लेकर जाएगा? एच प्लस को लेकर जाएगा। दो एच है ना, तो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा जैसे ही नाइट्रोजन चार बॉन्ड बनाएगा, तो उसको सी एल माइनस क्या करेगा, यहाँ से एक एच ले जाएगा, तो यहाँ से बाहर कौन निकल जाएगा? माइनस एच सी एल हो जाएगा यहाँ से, और क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा C H two C O O H group तो एज इट इज़ रहेगा, और एन एच ग्रुप पर क्या हो गया, ये जुड़ गया C double bond O O C H two, और ये जुड़ गई बेंजिल की रिंग। तो अब क्या हो गया, इसका जो अमीनो ग्रुप है वो प्रोटेक्ट हो गया, ठीक है। अब जो अमीनो ग्रुप है आगे की रिएक्शन में भाग नहीं लेगा। अब जो भी रिएक्शन होगी वो कहाँ पर होगी, कार्बोक्सिलिक ग्रुप पर होगी। तो सबसे पहला काम होता है आपको कि अमीनो ग्रुप को क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है, ताकि ये हमारी रिएक्शन में इंटरप्ट ना करे, ठीक है। बाकी के जो स्टेप्स हैं उनको प्रभावित ना करे, तो हमने इसको प्रोटेक्ट कर दिया। अब क्या होगा, स्टेप सेकेंड, स्टेप सेकेंड में क्या करेंगे भाई, हम क्या करेंगे बताइए भाई। स्टेप सेकंड में अब क्या करेंगे, अब हमारे पास क्या है, सी ओ ओ एच ग्रुप है, ठीक है। अब ये इसको कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप को और ज़्यादा रिएक्टिव ग्रुप में चेंज करेंगे, ये इतना ज़्यादा भी रिएक्टिव नहीं है, ठीक है। इसको क्या करेंगे, और ज़्यादा रिएक्टिव बनाएंगे, और और ज़्यादा रिएक्टिव कब होगा, जब हम इससे कोई ऐसा ग्रुप जोड़ दें जो इससे और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करे, तो उससे इस कार्बोनिल ग्रुप की रिएक्टिविटी जो है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और तो हम क्या करेंगे, तो हम अगले स्टेप में करेंगे कि रक्षित, रक्षित ग्लाइसिन को या ग्लाइसिन की thionyl chloride S O two C L two, thionyl chloride S O two C L two के साथ अभिक्रिया कराते हैं। इसकी रिएक्शन हम कराएंगे किसके साथ, थायोनिल क्लोराइड के साथ, जो कि होता है हमारा सॉरी S O C L two. क्या होता है, S O C L two. क्या है ये हमारा भाई, थायोनिल क्लोराइड है। तो क्या होगा, हमारा जो अमीनो एसिड है उसको मैं ऐसे लिख दूं, सी एच टू, ये है एन एच, इधर कौन सा ग्रुप जुड़ा हुआ है, O C double bond O C H two P H, ठीक है, इस तरह से लिख दूं। ये लिख दिया मैंने C H two P H. अब इसकी रिएक्शन, अब इससे कौन सा ग्रुप जुड़ा हुआ है, सी ओ ओ एच ग्रुप जुड़ा हुआ है। इसकी रिएक्शन किसके साथ करा रही हूँ मैं, थायोनिल क्लोराइड के साथ करा रही हूँ, S O C L two. और जब भी मैं S O C L two के साथ रिएक्शन कराऊंगी तो यहाँ पर क्या होगा, हम जानते हैं, कई बार करा चुके हैं इस तरह की रिएक्शन। थायोनिल क्लोराइड है S O C L two और यहाँ पर क्या है, ओ एच ग्रुप। तो क्या होगा, ये ओ एच ग्रुप हट जाएगा, उसकी जगह कौन आ जाएगा, सी एल ग्रुप आ जाएगा। तो केवल इतना होगा, C H two C double bond O, O H हट गया, उसकी जगह कौन आ गया, सी एल आ गया, और बाकी एज इट इज है।
N H C double bond O O C H two P H, ये एज इट इज़ है। तो क्या बन गया, जो कार्बोक्सिलिक समूह था अब वो किसमें चेंज हो गया, सी ओ सी एल में चेंज हो गया, है ना, एसिड क्लोराइड में चेंज हो गया। किसमें चेंज हो गया, एसिड क्लोराइड में चेंज हो गया। अब क्या होगा हमारा, अब आएगा हमारे पास हमारा स्टेप थर्ड। क्या आएगा, स्टेप थर्ड। स्टेप थर्ड में क्या कराएंगे, अब तो सब कुछ हो चुका है, ग्लाइसिन का हमने नाइट एमिनो ग्रुप प्रोटेक्ट कर लिया, कार्बोक्सिलिक ग्रुप को और ज़्यादा रिएक्टिव ग्रुप में चेंज कर लिया, तो अब तो क्या कराना है इसका, अब तो बस इसकी दूसरे अमीनो एसिड के साथ रिएक्शन करानी है, है ना। तो दूसरे अमीनो एसिड के साथ क्या कराएंगे, इसको संघनन कराएंगे। तो अब हम यहाँ लिखेंगे कि इस अम्ल क्लोराइड को यहाँ से लिखें, रक्षित अम्ल क्लोराइड का किसके साथ, एलानीन, एलानीन के साथ, एलानीन के साथ संघनन कराते हैं। ठीक है, अब तो सब कुछ हो गया, अब तो नेक्स्ट स्टेप में बस एलानीन जोड़ना बाकी है। तो हमारे पास ये है G C double bond O C L, glycine है जिसका एन एच ग्रुप क्या है, प्रोटेक्टेड है, एन एच ग्रुप प्रोटेक्टेड है, तो यहाँ पर इसको शॉर्ट फॉर्म में सी बी जेड लिखते हैं। इस ग्रुप को क्या लिखते हैं, सी बी जेड। तो मैं शॉर्ट फॉर्म में सी बी जेड लिख दूं। ये जो प्रोटेक्टेड ग्रुप है इसको क्या बोलते हैं, सी बी जेड से प्रदर्शित करते हैं। तो मैं इसको ऐसे लिख दूं N H C B Z, ठीक है, या फिर पूरा लिख लो चाहे तो आप, सी बी जेड ना समझ में आए आपको तो सी बी जेड का मतलब होता है ये पी एच जुड़ी हुई है, ठीक है। अब इसको किसके साथ रिएक्ट कराना है हमें, किसके साथ संघनन कराना है, एलानीन के साथ। और एलानीन क्या होता है, एक तो सी एच होता है और इस पर एक हाइड्रोजन की जगह कौन जुड़ा होता है, सी एच थ्री, और C O O H group as it is रहेगा। और इसका कौन सा ग्रुप पार्ट लेगा यहाँ पर, N H two group part लेगा। कौन सा, एन एच टू ग्रुप को मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है, या फिर ऐसे लिखो एन एच और एक एच को मैंने ऐसे लिख दिया। अब क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा आप देख सकते हो, ये एच और ये सी एल, क्या कर लेंगे, ये एच और एक ये सी एल, क्या करेंगे यहाँ से एच सी एल को बाहर निकालेंगे, कोई एक मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा, कौन निकला, एच सी एल बाहर निकला, और ये नाइट्रोजन डायरेक्ट जाके कार्बोनिल ग्रुप से जुड़ जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा C H C double bond O. अब ये किससे जुड़ गया, एन एच से जुड़ गया, ये जुड़ा हुआ है सी एच से, इधर जुड़ा हुआ है सी ओ ओ एच और नीचे है सी एच थ्री और इस पर एक जुड़ा हुआ है N H C B Z, protected group जुड़ा हुआ है अमीन, ठीक है। अब हमारा डाईपेप्टाइड बन चुका है, ठीक है, क्या बन चुका है हमारे पास, डाईपेप्टाइड बन चुका है, दोनों अमीनो एसिड जुड़ चुके हैं और यहाँ पर पेप्टाइड बॉन्ड बन चुका है, दिख रहा होगा आपको, क्या बन गई है? पेप्टाइड लिंकेज। पेप्टाइड लिंकेज बन चुकी है, तो इसका मतलब डाईपेप्टाइड का निर्माण हो चुका है। तो अब क्या करना है, जो हमने प्रोटेक्ट, हमें जो करना था रिएक्शन, amino acids को जोड़ना था, जोड़ दिए हमने, संघनन करा दिया। अब हमें क्या करना है, जो हमने अमीनो एसिड को प्रोटेक्ट किया था शुरुआत में ग्लाइसिन को, अब उसे क्या करना है, डी प्रोटेक्ट कराना है। वापस से किस में चेंज करना है, अमीनो ग्रुप में चेंज करना है। तो अगला स्टेप क्या होगा भाई, अगला स्टेप होगा डी प्रोटेक्शन। ठीक है, इतना नोट कीजिए, इतना नोट कीजिए, फिर अगले स्टेप पर चलते हैं। ठीक है, अगर याद रखिएगा, अगर आप डी प्रोटेक्शन नहीं कराना चाहते, मतलब एक और अमीनो एसिड को जोड़ना चाहते हैं, अभी कितने अमीनो एसिड जुड़े हुए हैं यहाँ पर, दो जुड़े हुए हैं, है ना, और आप चाहते हो कि नहीं हमें अभी ट्राई पेप्टाइड बनाना है, डाई नहीं बनाना है, ट्राई पेप्टाइड बनाना है, एक और अमीनो एसिड जोड़ना है, तो इसके अगले स्टेप में क्या करा दोगे, एक और अमीनो एसिड के साथ इसकी क्या करा दोगे, रिएक्शन करा दोगे, संघनन करा दोगे, तो वो आकर जिसमें जुड़ जाएगा। मान लो टेट्रा बनाना है तो उसके अगले स्टेप में एक और अमीनो एसिड को संघनन करा दोगे। इस तरह से जितने भी peptides आपको जोड़ने हैं आप उनका संघनन कराते जाओगे स्टेप बाय स्टेप। और अगर आपको डाई पेप्टाइड ही बनाना है तो सीधे थर्ड स्टेप के बाद फोर्थ स्टेप में क्या करना है, डी प्रोटेक्शन। ठीक है, या फिर अगर आपने ट्राई बनाया, टेट्रा बनाया, तो जितने भी जोड़ने हैं उनको पहले जोड़ लीजिए, सबसे एंड में जाकर डी प्रोटेक्ट करेंगे अब। ठीक है, डी प्रोटेक्शन कराएंगे। ठीक है, तो लास्ट स्टेप है स्टेप नंबर फोर। हमें तो केवल डाई पेप्टाइड बनाना है, तो डाई पेप्टाइड बन गया। अब तो बस क्या कराना है, डी प्रोटेक्ट कराना है। तो ग्लाइसिल को, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि ग्लाइसिन को रक्षित करने वाले समूह को अपचयित कराकर अलग कर देते हैं। ठीक है, ये है ना हमारे पास क्या बना हुआ है, ये बना हुआ है C double bond O N H C H C H three C O O H, यहाँ पर जुड़ा हुआ है सी एच, यहाँ जुड़ा हुआ है एन, यहाँ पर जोड़ दूँ H C double bond O O C H two P H, ये जुड़ा हुआ है ना। इसका क्या कराना है, ये जो ग्रुप है सी बी जेड, इसका डीप्रोटेक्शन अम्ल और पानी से नहीं होता है ना। आपको कभी आप M S C M S C में जाओगे तो आप पढ़ोगे, एक पूरा चैप्टर होता है प्रोटेक्शन ग्रुप का, है ना, एक पूरा चैप्टर होता है कि कब कौन सा ग्रुप किसको प्रोटेक्ट करता है और इसको डीप्रोटेक्ट करने के लिए क्या रिएजेंट यूज़ करने चाहिए। ठीक है, आप कभी हायर क्लासेस में जाओगे तब पढ़ोगे, लेकिन अभी मैं बता दूँ इस ग्रुप को डीप्रोटेक्ट करना है तो या तो आपको एच बी आर और एसिटिक एसिड लेना पड़ेगा, या तो फिर इसका अपचयन कराना पड़ेगा। किसके साथ, एच टू पी डी के साथ। किसके साथ, प्लेटिनम की उपस्थिति में हाइड्रोजन के साथ इसका क्या कराना पड़ेगा, इसका अपचयन कराना पड़ेगा। अगर पीडी नहीं लेना चाहो तो आप प्लेटिनम भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अपचयन, इसका काम क्या होता है, अपचयन करने का होता है। तो ये पूरा ग्रुप अपचयित हो जाएगा, यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ पर हाइड्रोजन जुड़ जाएगा, सी ओ टू बाहर निकल जाएगी और ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका टोलुइन। क्या बन जाएगा भाई, टोलुइन में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर, ये कुछ ऐसा हो जाएगा, C H C double bond O N H C H C H three, ये तो एज इट इज़ रहेगा, यहाँ कोई चेंज नहीं है। बस यहाँ पर ये जो एन एच टू ग्रुप वापस से मिल जाएगा, ये जो ग्रुप था अपचयित हो गया, ये जो पूरा ग्रुप है ये हट जाएगा, एन एच टू वापस मिल गया। यहाँ पर क्या है, सी ओ टू, यहाँ से सी ओ टू गैस बाहर निकलेगी तो प्लस सी ओ टू, ठीक है। और साथ में जैसे सी ओ टू गैस बाहर निकल जाएगी तो ये बचेगा क्या, पी एच और सी एच टू, और एक हाइड्रोजन यहाँ से मिलेगा, तो क्या बन जाएगा, P H C H three. P H C H three का मतलब ये जो रिंग है ये तो हो गई पी एच रिंग, और इसके ऊपर क्या जुड़ेगा, सी एच थ्री, यानी क्या मिल गया आपको, टोलुइन मिल जाएगा। और एंड में आपको आपका डाईपेप्टाइड प्राप्त हो जाएगा। ये जो बना है ये क्या है आपका डाईपेप्टाइड, यहाँ लिख दूँ प्लस सी ओ टू, तो ये जो बना है ये क्या है आपका डाई पेप्टाइड है, जिसका नाम है ग्लाइसिल एलानिन। क्या बना है, इसका नाम क्या है, इसका नाम है ग्लाइसिल एलानिन। तो इस तरह से आप किसी भी डाईपेप्टाइड का संश्लेषण कर सकते हैं दो amino acids को जोड़ के। नोट कीजिए, बहुत आसान है डाईपेप्टाइड्स का संश्लेषण करना, और इसी तरह से होगा। लेकिन इसकी एक कमी है, इस मेथड की एक कमी है। क्या कमी है कि इस मेथड से जो यील्ड है, यील्ड मतलब जो हमारा प्रोडक्ट है वो बहुत कम मात्रा में प्राप्त होता है, जितना हम चाहते हैं उतना प्राप्त नहीं होता, कम मात्रा में प्राप्त होता है। दूसरा कि इस मेथड के अंदर हम मैक्सिमम 10 amino acid का संघनन करा सकते हैं, यानी कि केवल 10 amino एसिड को जोड़ सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा amino एसिड जोड़ने हैं तो हम इस विधि का यूज़ नहीं कर सकते। तो इस विधि में क्या है, थोड़ी सी कमियाँ हैं। तो इसका एक और मेथड पढ़ेंगे हम जो कि बहुत अच्छा है, ज़्यादातर वही यूज़ किया जाता है जब हमें ज़्यादा peptides को यानी कि ज़्यादा amino acids को जोड़ना हो तब, यानी कि हमें मल्टी पॉलीपेप्टाइड्स प्राप्त करने हो तो हम इस मेथड का यूज़ नहीं कर सकते, जो अभी हमने पढ़ा इस मेथड का यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि यील्ड बहुत कम मिलेगी और 10 से ज़्यादा amino एसिड को हम जोड़ नहीं सकते इसमें। चलिए देखते हैं अपना अगला मेथड कौन सा है।
अगला जो मेथड है वो है सॉलिड फेज पेप्टाइड सिंथेसिस, हिंदी में बोले तो ठोस प्रावस्था पेप्टाइड संश्लेषण, ठोस प्रावस्था पेप्टाइड संश्लेषण। इसमें peptides को, अच्छा दिख नहीं रहा, सॉरी, अब दिख रहा होगा। <clears throat> क्या है method? Solid phase peptide synthesis या ठोस प्रावस्था पेप्टाइड संश्लेषण। ये जो मेथड है इसमें बहुत सारे स्टेप होते हैं, मल्टी स्टेप्स हैं, ठीक है। क्या क्या होते हैं वो देखते हैं। और सबसे उपयुक्त विधि है, ठीक है, सबसे उपयुक्त विधि है, यानी कि जितने भी peptides पॉलीपेप्टाइड्स हैं उन सबका संश्लेषण इसी विधि से किया जाता है। तो एक साइंटिस्ट थे मैरीफील्ड, तो हम यहाँ लिख सकते हैं मैरी फील्ड, मैरी फील्ड ने इस विधि का निर्माण किया था, ठीक है। कौन से साइंटिस्ट थे? मैरी फील्ड। मैरी फील्ड ने इस विधि का निर्माण किया था और क्या बनाया था? राइबोन्यूक्लियस संश्लेषित किया था इसका यूज करके। तो मैरी फील्ड ने इस विधि का निर्माण किया था तथा किसका निर्माण किया था? राइबो न्यूक्लियस का संश्लेषण किया, यानी इसी विधि का यूज करके राइबोन्यूक्लियस का संश्लेषण किया। और राइबोन्यूक्लियस किसकी कैटेगरी में चला जाता है? प्रोटीन्स की कैटेगरी में चला जाता है। और प्रोटीन्स वो होते हैं जिनमें बहुत सारे amino acids जुड़े हों, यानी कि इस विधि का यूज करके हम बहुत सारे amino acids को आपस में क्या कर सकते हैं, एक जोड़ सकते हैं, एक चेन प्राप्त कर सकते हैं। तो इस विधि में होता क्या है, सबसे पहले तो वही काम करना है जो अब तक किया था। क्या किया था, जैसे एक अमीनो एसिड है जो शुरुआत में लेंगे, उसके जो अमीनो भाग है उसको क्या करना पड़ेगा, रक्षित कराना पड़ेगा। तो वो पार्ट तो सब में ही सेम होगा, क्योंकि नहीं तो वो डिफ-, अ, क्या करेगा, रिएक्शन के अंदर आपको डिस्टर्ब करेगा, खुद भी रिएक्शन करने लग जाएगा। तो आप चाहते हैं कि वो रिएक्शन ना करे तो उसको क्या कराना पड़ेगा, रक्षित कराना पड़ेगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि इस विधि में, इस विधि में एन रक्षित, एन रक्षित अमीनो अम्ल को, अमीनो अम्ल को डीएमएफ, किसके साथ, डीएमएफ। डीएमएफ क्या होता है भाई? डीएमएफ होता है di methyl form amide, di methyl formamide, ठीक है। क्या होता है डीएमएफ? डाई मिथाइल फॉर्मेमाइड। तो क्या करते हैं कि जो एन रक्षित अमीनो अम्ल है, जिसका अन-, अमीनो भाग क्या है, पहले से रक्षित किया हुआ है, उसको डीएमएफ या डीएमएफ या एथिल एसीटेट में घुले, एथिल एसीटेट में घुले पॉलीस्टाइरीन किसके साथ रिएक्ट कराते हैं? एथिल एसीटेट में घुले हुए पॉलीस्टाइरीन के साथ। अब ये पॉलीस्टाइरीन क्या होता है वो हम देखेंगे, पॉलीस्टाइरीन क्या होता है। तो पॉलीस्टाइरीन के हेलोमेथिल, हेलोमेथिल मतलब पॉलीस्टाइरीन में जिसमें मिथाइल ग्रुप और हेलोजन जुड़े हों उसका ऐसे व्युत्पन्न का रिएक्शन कराया जाता है। तो इथिल एथिल एसीटेट में घुले हुए पॉलीस्टाइरीन के हेलोमेथिल व्युत्पन्न, व्युत्पन्न के साथ क्या करते हैं हम इसको व्युत्पन्न के साथ अभिकृत करते हैं। तो क्या करते हैं, पॉलीस्टाइरीन के हेलोमेथिल व्युत्पन्न के साथ क्या करते हैं, सबसे पहले अभिकृत करते हैं। ठीक है, इतना करते हैं। इसके बाद क्या होगा, जैसे ही हम उसको पॉलीस्टाइरीन के हेलोमेथिल व्युत्पन्न के साथ क्या कराते हैं, अभिकृत कराते हैं, तो हमको क्या मिलेगा, जो हमारा एन रक्षित अमीनो अम्ल है वो इसके साथ जुड़ जाएगा, पॉलीस्टाइरीन के साथ जुड़ जाएंगे। तो हमको क्या प्राप्त होगा, हमको हमारे एमिनो अम्ल का पॉलीस्टाइरीन व्युत्पन्न प्राप्त होगा, एमिनो अम्ल का पॉलीस्टाइरीन व्युत्पन्न प्राप्त होगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं अभिकृत करते हैं, जिससे, जिससे यहाँ लिख सकते हैं एमिनो अम्ल का पॉलीस्टाइरीन व्युत्पन्न प्राप्त होता है। इसके बाद, इसके बाद एन रक्षित, एन रक्षित अमीनो अम्ल को क्या कर देते हैं, डीप्रोटेक्ट कर देते हैं। जैसे ही पॉलीस्टाइरीन जुड़ जाए उसके बाद उसका हम क्या कर देंगे, एन जो हमारा अमीन ग्रुप जो है जो कि प्रोटेक्टेड था उसको हम क्या कर देंगे, डीप्रोटेक्ट कर देंगे। तो यहाँ लिख सकेंगे एन रक्षित अमीनो अम्ल को क्या कर दिया जाता है, अमीनो अम्ल को दूर कर दिया जाता है, है ना। एन रक्षित, या फिर ऐसे लिखें, फोन आ गया, या फिर ऐसे लिखें एन रक्षित समूह को, समूह को एमिनो अम्ल से, एमिनो अम्ल से दूर कर दिया जाता है, दूर कर दिया जाता है, यानी कि उसको डीप्रोटेक्ट कर लेते हैं, वापस एमिनो ग्रुप में मिल जाता है वो हमें। फिर क्या करते हैं, फिर जैसे ही हम उसको डीप्रोटेक्ट करा लेते हैं, अमीनो ग्रुप को प्राप्त कर लेते हैं, फिर इसके बाद डीसीजी की उपस्थिति में यह लिखेंगे तत्पश्चात डीसीजी किसकी उपस्थिति में? डीसीजी की उपस्थिति में polystyrene bound amino acid amino acid polystyrene bound amino acid मतलब जिसमें ऐसा अमीनो एसिड जो हमने यहाँ पर बनाया था, जिसमें पॉलीस्टाइरीन जुड़ा हुआ है, ठीक है? तो पॉलीस्टाइरीन अमीनो एसिड का क्या कराते हैं? अमीनो एसिड का एन रक्षित अमीनो एसिड के साथ संघनन कराते हैं, ठीक है? पहले क्या किया? पहले हमने हमारा एन रक्षित अमीनो एसिड लिया, फिर उसकी रिएक्शन कराई पॉलीस्टाइरीन के हेलो व्युत्पन्न के साथ, जिससे हमें क्या प्राप्त हुआ? अमीनो एसिड का पॉलीस्टाइरीन व्युत्पन्न प्राप्त हुआ, यानी पॉलीस्टाइरीन बाउंड अमीनो एसिड प्राप्त हुआ। फिर हमने उसको डीप्रोटेक्ट कराया, हमें जो करना था पॉलीस्टाइरीन को जोड़ना था, जोड़ लिया। उसके बाद हमको क्या कराना है? डीप्रोटेक्ट कराना है, करा लिया। फिर जो डीप्रोटेक्ट कराया, जो अमीनो एसिड मिला हमको पॉलीस्टाइरीन बाउंड, उसको फिर दूसरे अमीनो अम्ल के साथ क्या कराना है? संघनन कराना है, है ना। लेकिन जो दूसरा अमीनो अम्ल हम लेंगे वो भी कैसा होगा? एन रक्षित होगा। फिर उसकी रिएक्शन किसकी उपस्थिति में करानी पड़ेगी? डीसीजी की उपस्थिति में। उसका क्या कराते हैं? एन रक्षित अमीनो एसिड। कोई दूसरा जो एन रक्षित अमीनो एसिड होगा उसके साथ क्या कराते हैं भाई? हम उसका संघनन कराते हैं, ठीक है, इतना काम कराते हैं। फिर उसके बाद क्या होगा? संघनन कराते हैं, फिर इससे क्या होगा? जिससे जिससे क्या प्राप्त होगा? डाईपेप्टाइड व्युत्पन्न प्राप्त होता है। अभी तो डाईपेप्टाइड ही तो बना है, दो ही अमीनो एसिड तो जोड़े हैं ना, अभी तक तो हमने ज़्यादा अमीनो एसिड जोड़े नहीं है, केवल डाईपेप्टाइड बनाया है। उसके बाद ठीक है डाईपेप्टाइड व्युत्पन्न प्राप्त होता है। अब हम क्या करेंगे? अब ये स्टेप दोहराते जाएंगे, दोहराते जाएंगे, दोहराते जाएंगे। फिर क्या करेंगे? इतना प्राप्त हुआ डाई, डाई, डाई क्या बना? डाईपेप्टाइड बना। फिर जो हमारा एन रक्षित था इसको हम फिर से क्या करेंगे? डी प्रोटेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ लिखेंगे एन रक्षित समूह को दूर करते हैं तथा प्राप्त डाईपेप्टाइड को अन्य एन रक्षित एमिनो अम्ल के साथ डीसीजी। अच्छा भाई, बार बार सोच रहे होंगे आप ये डीसीजी क्या है, तो डीसीजी होता है डाई साइक्लो हेक्साइल कार्बोडाई इमाइड, इसको बोलते हैं वही डाईसाइक्लोहेक्साइल कार्बोडाईइमाइड को बोलते हैं डीसीजी। तो क्या करते हैं? डीसीजी अमीनो अम्ल के साथ डीसीजी की उपस्थिति में उपस्थिति में पुनः संघनन कराते हैं, पुनः संघनन कराते हैं, है ना। तीन जुड़ गए। अब फिर क्या होगा, एन रक्षित समूह को फिर दूर करते हैं, फिर तीसरे एन रक्षित अमीनो एसिड के साथ डीसीजी के ऊपर से फिर रिएक्शन कराते हैं, और ये रिएक्शन तब तक चलती रहेगी जब तक कि आपको अपनी इच्छित लंबाई का पॉलीपेप्टाइड प्राप्त नहीं होता। यानी आपको कितना लंबा पॉलीपेप्टाइड चाहिए, कितने अमीनो एसिड जोड़कर चाहिए, तब तक आप इस स्टेप को चलाते रहेंगे, चलाते रहेंगे, चलाते रहेंगे। मान लो आपको सौ अमीनो एसिड जोड़ने हैं, तो जब तक सौ अमीनो एसिड नहीं जुड़ जाते तब तक इस स्टेप को रिपीट करते रहेंगे। तो पुनः संघनन कराते हैं, तो हम यहाँ लिख सकते हैं इस प्रकार यह प्रक्रम, यह प्रक्रम तब तक चलता है, चलता है जब तक कि इच्छित, इच्छित लंबाई का पॉलीपेप्टाइड प्राप्त नहीं हो जाता। ठीक है, आपको 20 अमीनो एसिड जोड़ने हैं, 30 जोड़ने हैं, तो जब तक 20 ना जुड़ जाए तब तक इस स्टेप को बार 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 दोहराते रहेंगे। तो इस तरह से आपके जो पॉलीपेप्टाइड्स हैं उनका संश्लेषण होता है। ठीक है, यहाँ पर यील्ड भी अच्छी प्राप्त होती है, यानी कि जो पॉलीपेप्टाइड मिलेगा वो बहुत अधिक मात्रा में प्राप्त होता है, तो यील्ड भी अच्छी रहती है और ये रिएक्शन बेस्ट भी है। लेकिन हाँ, टाइम कंज्यूमिंग है, टाइम बहुत ज़्यादा लगता है इसके अंदर। नोट कीजिए, फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर होता क्या है। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, मान लो कोई हमारे पास अमीनो एसिड है, कोई भी हो, हमें नहीं पता कौन सा है, तो N H two C H, यहाँ पर आर ग्रुप जोड़ दिया, सी ओ ओ एच, हमें नहीं पता भाई कौन सा अमीनो एसिड है, कोई सा भी हो सकता है, इसीलिए हमने क्या लगाया यहाँ पर आर लगाया हुआ है, ये नीचे दिखा दें आपको दिख नहीं रहा होगा, पर आर ग्रुप जोड़ दिया है, तो ये कोई सा भी अमीनो एसिड हो सकता है। सबसे पहले क्या करना है, इसके जो अमीनो ग्रुप है इसको प्रोटेक्ट करना है, किसके साथ, जो अभी हमने लिया था बेंजोइल क्लोरोफॉर्मेट के साथ, यानी कि ये C H two O C double bond O C L, ठीक है, ये क्या है? बेंजोइल क्लोरोफॉर्मेट। इसके साथ इसको प्रोटेक्ट करेंगे, अब मालूम है क्या होने वाला है, माइनस एच सी एल होने वाला है यहाँ से, और क्या मिलने वाला है हमको, सी एच, यहाँ जोड़ दूँ आर, ये है सी ओ ओ एच, और यहाँ पर ये जुड़ जाएगा N H C double bond O O C H two P H, ये मिलेगा आपको। प्रोटेक्ट हो गया इसका अमीनो ग्रुप, ठीक है। अब हमने इसके अमीनो ग्रुप का प्रोटेक्ट करा दिया। इसके बाद इसकी रिएक्शन कराएंगे किसी क्षार के साथ, बेस के साथ। बेस का काम क्या होता है, ये N A plus O H minus. Base का काम क्या होता है, प्रोटॉन लेना। तो यहाँ से ये प्रोटॉन लेगा, ठीक है, एच प्लस ले लेगा, ये एच प्लस अपना इलेक्ट्रॉन कहाँ छोड़ जाएगा, ऑक्सीजन पर छोड़ जाएगा। क्या बनाएगा, R C H C O O minus बनेगा, साथ में ये प्रोटेक्टेड ग्रुप है N H C B Z. Short form में मैंने इसको लिख दिया। क्या लिखते हैं इसको, सी बी जेड से प्रदर्शित करते हैं, तो मैंने शॉर्ट में लिख दिया N H C B Z बना। अब हमें इसका क्या करना है, ये तो अभी एन प्रोटेक्टेड एमिनो एसिड प्राप्त हुआ है, अब यहाँ से शुरू होगा मैकेनिज्म तो, है ना। सबसे पहले हमको क्या लेना था, एन प्रोटेक्टेड एमिनो एसिड, तो ये वही तो है, क्या है ये, एन प्रोटेक्टेड एमिनो एसिड, यानी एन रक्षित अमीनो अम्ल। अब इसकी रिएक्शन हमको किसके साथ करानी है, यहाँ पर लिख दूँ मैं इसे वापस से, C H C O O minus, और ये है यहाँ पर N H C B Z. इसकी रिएक्शन हमको किसके साथ करानी है, पॉलीस्टाइरीन के कौन से व्युत्पन्न के साथ, हेलो व्युत्पन्न के साथ, पॉलीस्टाइरीन के हेलो व्युत्पन्न के साथ। तो मैं पॉलीस्टाइरीन, बड़ा लंबा स्ट्रक्चर होता है पॉलीस्टाइरीन, ठीक है, क्योंकि पॉली, पॉली वर्ड आ रहा है, पॉली का मतलब समझते हैं, पॉली का मतलब होता है जहाँ पर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स जुड़े हों, यानी कि ये पॉलीमर होगा। मैं पॉलीमर को तो नहीं बना सकती, तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ, पी एस की तरह लिख सकती हूँ, ठीक है। क्या लेना है इसका, हेलो व्युत्पन्न लेना है, मैं, मैं हेलो मैथिल व्युत्पन्न लेना है, इसका मतलब यहाँ पर सी एस टू जुड़ा होगा और सी एस टू से कोई हेलोजन जुड़ा होगा। तो ये क्या है, पी एस का मतलब पॉलीस्टाइरीन, तो पॉलीस्टाइरीन का हेलो मैथिल व्युत्पन्न है, ठीक है। सी ओ ओ माइनस चार्ज है, ये माइनस चार्ज यहाँ अटैक करेगा, यहाँ से कौन निकल जाएगा भाई, एक्स माइनस जो है वो क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। और ये जो रिएक्शन होती है किसकी प्रेजेंस में होती है, D M F, di methyl formamide, ये होता है C S three C S three, यह है डाई मिथाइल फॉर्मेमाइड, ठीक है, डी एम एफ इसकी उपस्थिति में होगी। और क्या होगा, ये दोनों जुड़ गए तो ये बनेगा आर सी एच सी, ऐसे लिखूं, C double bond O O, और ये जुड़ा हुआ है किससे, सी एच टू, और यहाँ पर जुड़ जाएगा पी एस और बाकी N H C B Z. अब ये क्या बन गया, पॉलीस्टाइरीन व्युत्पन्न बन गया, किसका, एमिनो एसिड का। तो ये क्या है, मैं यहाँ लिख दूं पॉलीस्टाइरीन व्युत्पन्न, किसका, एमिनो एसिड का, ठीक है। अमीनो अम्ल का क्या बन गया, पॉलीस्टाइरीन व्युत्पन्न प्राप्त हो गया। अब जैसे ही हमें पॉलीस्टाइरीन व्युत्पन्न प्राप्त हो गया, अब हमको क्या कराना पड़ेगा, ये जो हमने प्रोटेक्शन कराई थी इसको क्या कराना पड़ेगा, डी प्रोटेक्ट कराना पड़ेगा। सिंपल स्टेप्स हैं, अभी जो आपने जो भी लिखा था उसको बस करके देखना है।
तो करा लेते हैं भाई, इसको डीप्रोटेक्ट करा लेते हैं। इसको डीप्रोटेक्ट कराने के लिए अभी अभी हमने देखा था N H C B Z, अब तो इसको डीप्रोटेक्ट कराना ना, पॉलीस्टाइरीन जुड़ गया। अब क्या कराना, अमीनो समूह को डीप्रोटेक्ट, और डीप्रोटेक्ट अभी अभी हमने कराया था, या तो एच टू पी डी लेंगे, अपचयन कराएंगे, या तो फिर दूसरा तरीका ये है कि या तो हम क्या ले लें साथ में एच बी आर ले लें और एच बी आर ले लें और साथ में C S three C O O H acetic acid ले लें। दूसरा तरीका ये है इसको डीप्रोटेक्ट कराने का, अगर हम एच बी आर ले रहे हैं तो यहाँ तो एच जुड़ेगा और जो हमारा फिन, आ, क्या बोलते हैं टोलुइन बना था वहाँ पर सी एच टू, उससे एक एच जुड़ा था, जबकि यहाँ पर कौन जुड़ेगा, बी आर जुड़ेगा। तो क्या प्राप्त होगा, एक तो हमको ये पूरा प्राप्त हो जाएगा, यानी R C H C double bond O O C H two P S polystyrene व्युत्पन्न, यहाँ पर एन जो प्रोटेक्टेड था अब वापस मिल जाएगा हमको एन एच टू। बाहर कौन निकलेगी, सी ओ टू गैस बाहर निकलेगी, साथ में कौन निकलेगा, साथ में निकलेगा टोलुइन, यहाँ पर सी एच टू था लेकिन वहाँ पर एच टू नहीं है, अब हमने क्या लिया, एच बी आर लिया है, तो यहाँ तो जुड़ गया एच, तो यहाँ कौन जुड़ जाएगा, बी आर, तो ये बन जाएगा C H two B R, ये बन गया और हमको ये प्राप्त हो गया। ठीक है, अब हमको ये प्राप्त हो गया। अब इसकी रिएक्शन हमको करानी है किसी दूसरे एन प्रोटेक्टेड अमीनो अम्ल के साथ। क्या कराना है, इसका संघनन कराना है। किसकी उपस्थिति में, डी सी जी की उपस्थिति में इसका संघनन कराना है। तो भाई मैं इसको अलग से लिख लूँ, यहाँ लिख लूँ मैं, यहाँ लिख लूँ, ये है हमारे पास R C H C double one O O C H two P S और यहाँ पर इससे जुड़ा हुआ है एन एच टू ग्रुप। अब इसका क्या कराना है, हमें संघनन कराना है, किसके साथ, किसी दूसरे एन प्रोटेक्टेड अमीन के साथ, ताकि हमें हमारा क्या प्राप्त हो जाए, डाईपेप्टाइड प्राप्त हो जाए। क्या प्राप्त हो जाए हमें, हमारा डाईपेप्टाइड प्राप्त हो जाए। तो मान लो कोई भी amino acid ले लो, कोई दू, कोई भी हो सकता है, तो हम यहाँ पर ले सकते हैं सी एच आर ले लिया, ठीक है, सी एच आर ले लिया, यहाँ पर जुड़ा हुआ है, यहाँ से लिखूँ C H R C O O H, यहाँ पर जुड़ा हुआ है एन एच ग्रुप, जो कि क्या है, प्रोटेक्टेड है सी बी जेड से। ठीक है, ये क्या है हमारे पास, ये कोई दूसरा एन प्रोटेक्टेड amino acid है। अब इन दोनों का क्या कराना है, संघनन कराना है। किसकी उपस्थिति में, डी सी जी की उपस्थिति में संघनन कराएंगे इसका। ठीक है, डी सी जी की उपस्थिति में संघनन कराएंगे, कौन बाहर निकलेगा, एच टू ओ। मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ, C double one O O H, ठीक है, ये ओ एच, यहाँ से क्या बाहर निकलेगा, इसको भी मैं ऐसे लिख दूँ एच और ये है एच, तो यहाँ से कौन बाहर निकलेगा, यहाँ से ये बाहर निकलेगा H two O minus H two O कर दिया और ये ग्रुप यहाँ से जुड़ जाएगा, तो ये ऐसा कुछ बन जाएगा। मैं इसको ऐसे लिखूँ R C H C double bond O O C H two P S, यहाँ से नाइट्रोजन एक हाइड्रोजन जुड़ा रहेगा और ये वाला ग्रुप जुड़ जाएगा C double bond O C H, यहाँ पर है आर और ये है N H C B Z. अब ये क्या बन गया हमारे पास, डाई पेप्टाइड डेरिवेटिव।
डाईपेप्टाइड डेरिवेटिव प्राप्त हुआ। डाईपेप्टाइड डेरिवेटिव क्यों? क्योंकि इसमें अभी पॉलीस्टाइरीन जुड़ा हुआ है, तो व्युत्पन्न प्राप्त हुआ है डाईपेप्टाइड का, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका अमीनो ग्रुप क्या है, प्रोटेक्टेड। अब इसको क्या कराएंगे, डी प्रोटेक्ट कराएंगे। तो यहाँ पर लिख सकती हूँ वही डाइल्यूट एच बी आर या फिर acetic acid, A C O H. Acetic acid को शॉर्ट फॉर्म में ए सी ओ एच भी लिखते हैं, ठीक है, समझते हैं ना। तो डाईपेप्टाइड डेरिवेटिव है। अब क्या करेंगे, ये जुड़ गया, डाईपेप्टाइड बन गया, डी प्रोटेक्शन करेंगे तो फिर से ये ग्रुप बाहर निकल जाएगा पहले की तरह। तो क्या बनेगा, सिर्फ ये बनेगा R C H C double bond O O C H two P S, और यहाँ पर जुड़ा है N H C double bond O R C double bond O C H, इससे जुड़ा हुआ है आर, और यहाँ पर बन जाएगा वापस से आपके पास एन एच टू ग्रुप। बाहर कौन बने निकलेगी, सी ओ टू, और साथ में साथ में कौन निकलेगी, साथ में ये निकलेगी C H two B R. अब आपके पास ये प्राप्त हुआ, इसका फिर आप किसी एन रक्षित अमीनो अम्ल के साथ क्या कराएंगे, संघनन कराएंगे। क्या कराएंगे, इसका एन अमीनो अम्ल के साथ संघनन कराएंगे। तो मैं यहाँ लिख दूं आगे इसका फिर से क्या कराएंगे, एन रक्षित एमिनो, एन रक्षित एमिनो अम्ल के साथ संघनन किसकी उपस्थिति में, डीसीजी की उपस्थिति में। और ये स्टेप इसी तरह से आगे चलते रहेंगे, ये स्टेप इसी तरह से आगे क्या हो गया, चलते रहेंगे। जैसे ये डाईपेप्टाइड बना है, अब तीसरा अमीनो एसिड जुड़ जाएगा, ट्राईपेप्टाइड बन जाएगा, फिर उसको डीप्रोटेक्ट कराएंगे, फिर एक, एक और अमीनो अम्ल के साथ डीसीजी की उपस्थिति में रिएक्शन कराएंगे, और ये रिएक्शन चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, जब तक कि आपको आपके पसंद का, यानी कि आपके मन वांछित आपको प्रोडक्ट ना मिल जाए। यानी कि आपको दस अमीनो एसिड जोड़ने हैं तो जब तक दस अमीनो एसिड नहीं जुड़ जाते तब तक ये मैकेनिज्म ऐसे ही चलता रहेगा। नोट कीजिए, सिंपल है, कुछ नहीं हुआ। क्या लिया था हमने भाई, सबसे पहले एन प्रोटेक्टेड अमीनो एसिड लिया, ये ले लिया, यहां से शुरू हुआ, क्षार ने H plus ले लिया, O minus बना, इस O minus ने किसके साथ रिएक्ट किया, पॉलीस्टाइरीन। यहां पर लिख लूं मैं, ये क्या है, ये है पॉलीस्टाइरीन का हेलो मैथिल व्युत्पन्न है, ठीक है। तो पॉलीस्टाइरीन के हेलोमेथिल व्युत्पन्न के साथ रिएक्ट करी और खुद क्या बनाया, पॉली एमी, एमिनो एसिड बना, जिसमें क्या जुड़ा हुआ है, पॉलीस्टाइरीन जुड़ा हुआ है, ये बना। फिर हमने क्या किया, जो प्रोटेक्टेड था उसको डीप्रोटेक्ट कराया, करा दिया, डीप्रोटेक्ट होके वापस अमीनो ग्रुप आ गया, क्योंकि अगर हम डीप्रोटेक्ट नहीं कराएंगे, अमीनो ग्रुप नहीं लाएंगे, तो संघनन किसके साथ होगा, ये ग्रुप तो बचा नहीं, ये ग्रुप तो पहले से ही जुड़ा हुआ है, तो ये तो संघनन नहीं करेगा। संघनन कौन करेगा, यही तो करेगा, और ये तभी तो संघनन कर पाएगा जब मुक्त होगा। अभी तक तो ये भाग नहीं ले रहा क्योंकि प्रोटेक्टेड है, तो इसको डीप्रोटेक्ट कराना पड़ेगा, करा दिया, एन एच टू ग्रुप आ गया, ये बाहर निकल गया, ठीक है। तो ये जो ग्रुप है इसको मैंने यहाँ लिख लिया। फिर हमारे पास कोई दूसरा एमिनो एसिड होगा जो हमें इसके साथ जोड़ना है, ठीक है, उसका वो भी कैसा होगा, एन प्रोटेक्टेड, जिसका नाइट्रोजन पार्ट क्या होगा, प्रोटेक्टेड होगा। तो हमने कोई एमिनो एसिड ले लिया, कोई भी हो सकता है, जो भी आपका मन चाहे वो एमिनो एसिड रखिए। फिर क्या होगा, इसका एच और इसका ओ एच निकल जाएगा, एच टू ओ माइनस हो गया, संघनन हो गया, ये दो Amino acids जुड़ गए तो ये क्या बना, डाईपेप्टाइड बना, लेकिन कैसा डेरिवेटिव, क्योंकि इसमें पॉलीस्टाइरीन जुड़ा हुआ है, तो डाईपेप्टाइड का डेरिवेटिव बना। अब आपको इसमें तीसरा एमिनो एसिड जोड़ना है, कहाँ जोड़ोगे, ये तो बंधा हुआ है, यहाँ जुड़ नहीं सकता एमिनो एसिड अगला, ठीक है, ये वाला ग्रुप भी बंधा हुआ है इसके साथ, यहाँ भी रिएक्शन हो नहीं सकती। तो अगला एमिनो एसिड जोड़ने के लिए आपको इसको क्या कराना पड़ेगा, ये अमीनो ग्रुप जो प्रोटेक्टेड है इसको क्या कराना पड़ेगा, डी प्रोटेक्ट कराना पड़ेगा। तो करा दिया हमने डी प्रोटेक्ट। अब ये ग्रुप क्या हो गया, मुक्त हो गया। अब एन एच टू ग्रुप है, अब ये किसी और एमिनो एसिड के साथ एच टू ओ बाहर निकल के संघनन कर देगा, ठीक है। वो एमिनो एसिड कैसा होगा, एन रक्षित, फिर उसको डी प्रोटेक्ट कराना पड़ेगा, तब उसका एन एच टू ग्रुप मुक्त होगा, फिर वो किसी और एमिनो एसिड के साथ रिएक्ट करेगा। इस तरह से ये चेन चलती जाएगी। तो ये थे आपके कुछ मेथड्स डाईपेप्टाइड्स की फॉर्मेशन के, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर्स में इनकी रिएक्शंस के साथ, पॉलीपेप्टाइड्स कैसी रिएक्शन देते हैं, एन टर्मिनल और सी टर्मिनल एनालिसिस के साथ क्या होते हैं ये। अभी के लिए थैंक यू.